नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल पर एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ central idea my mother at sixty, जो कि ट्वेल्थ का बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और ये फोर मार्क्स का जो central idea है वो आपके एग्जाम में पक्के से आना ही है। सो चलिए शुरू करते हैं बहुत ही ईजी वे में, ताकि आप अपने मन से भी चाहें तो एग्जाम में लिख सके, बिल्कुल भी आपको रटने की ज़रूरत ना पड़े। तो सबसे पहले आपको क्या लिखना है, the poem. ये तो आपको सारे में लिखना है, कोई भी आ जाए central idea. The poem my, फिर पोएम का नाम my mother at sixty six is composed by in in an Indian poet Kamala Das. ठीक है, तो आपको पोएट का नाम यहाँ पे मेंशन करना ही करना है, इसी से आपको एक नंबर फिक्स हो जाना है। Then फिर नेक्स्ट आप शुरू करेंगे पोएम, बताएंगे कि उसमें बताया क्या गया है। तो सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि my mother at sixty six में आपको मेन जो इसका जो मेन लाइन है, जो मेन central idea जो बोलते हैं ना जिसको, वो यही है कि जो पोएट है उसके अंदर डर है अपनी माँ को खो देने का, क्योंकि उसकी माँ की अब एक एक एज हो गई है, तो उसे ऐसा फील होता है कि एक एज के बाद तो सभी मरते हैं। तो आ, ऐसा उसको फील हो रहा है कि जैसे जैसे उम्र हो रही है मेरी माँ ऐसा मतलब मुझसे दूर हो जाएगी, मुझे छोड़ के चली जाएगी। तो एक वो बोलते हैं ना कि डर, उस डर को उस पोएट ने एक्सप्रेस किया है। तो यही एक मेन जो थिंग है ना, मेन जो चीज़ है वो यही है, इसी को आपको अपने शब्दों में पिरोना है, it means कि शब्दों में लिखना है। The poem shows the fear of losing her mother of the poetess. ठीक है, तो ये पोएम क्या शो कर रहा है कि पोएटिस जो है उसको डर है अपनी माँ को खोने का। Her mother is in the last phase, उसकी मदर लास्ट फेज में चल रही है ऑफ हर लाइफ, अपनी लाइफ के। So the poetess feels that she will pass away soon. तो पोएटिस को ऐसा फील हो रहा है कि वो बहुत ही जल्दी मतलब चली जाएंगी। Poetess get scared of this thought, वो डर जाती है ये सोच के कि उसकी माँ चली जाएगी। To come out of this negative thought, इस निगेटिव जो उसके दिमाग में चल रहा होता है इससे बाहर निकलने के लिए she looked outside of the car, जो कार में जाती रहती है तो कार के बाहर देखती है। The world outside was full of life, बाहर की जो दुनिया है वो फुल ऑफ लाइफ है एंड एक्टिविटी, मतलब बहुत सब अपना अपना काम कर रहे हैं, सब खुश हैं, सब अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे हैं, तो बाहर की दुनिया अलग है। तो the young trees seemed running fast, तो कार जो चल रही है तो ऐसा फील हो रहा है कि जो ट्रीज, जो यंग ट्रीज है वो बहुत जल्दी जल्दी भाग रही हैं। चिल्ड्रन लुक्ड वेरी हैप्पी, बच्चे बहुत खुश हैं और खेल रहे हैं। At airport she looked again at her old mother, जब एयरपोर्ट वो पहुंचती है तो वो अपनी बूढ़ी माँ को फिर से देखती है। She felt pained to look at the colourless, वो उसको बहुत पेन फील होता है जब वो अपनी माँ को ऐसे देखती है, आ, मतलब झुर्रियाँ पड़ी हुई हैं चेहरे पे, सूखा हुआ चेहरा है, येलो मतलब कहते हैं ना सूखा, एक बुढ़ापे का जो वो होता है उसके बारे में एक्सप्लेन किया गया है। Pale face of her mother but hiding her tears, पर फिर भी वो अपने उस फीलिंग को छुपाती है, अपनी आंसुओं को छुपाती है। The poet the poet is sad, और लास्ट में वो कहती है सी you soon अम्मा, तो हम फिर मिलेंगे। उसके बाद मतलब ये सारी चीज़ें, ये उसकी फीलिंग है जो घर से लेके एयरपोर्ट तक के बीच में जो उसको फील हुआ है, उसने अपना एक ये पोएम के थ्रू वो उसने बताया है कि my mother at sixty six. तो ये आपको लिखना है, बहुत ज़्यादा टफ नहीं है, बहुत ज़्यादा ईजी है और अपने वे में अपने मन से आप लिख सकते हैं इसे। इससे रिलेटेड आपकी कोई क्यूरी हो, कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कमेंट करके। मैं ट्राई करूँगी कि आपकी हेल्प कर सकूँ, या फिर किसी दूसरे टॉपिक पे भी अगर आपको आ, मतलब कोई दूसरा टॉपिक भी समझना हो तो भी आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। चलिए, आप सभी को एग्जाम्स के लिए ऑल द बेस्ट, क्योंकि आपके एग्जाम्स आने वाले हैं, मुझे पता है। और वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। Bye bye, take care.